हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल वाह SIMPLE में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे LPC जो आप बनवाते हैं उसको Online कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में आप लोगों का क्वेरी था, क्वेश्चन था कि हम अपने JAMABANDI ME SUDHAR कैसे करें। परिमार्जन पोर्टल के रिगार्डिंग यहाँ पर अपडेट्स निकल कर आया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आपके JAMABANDI में किसी भी प्रकार की त्रुटि है, रैयत का नाम गलत हो गया है या रकबा गलत हो गया है या फिर प्लॉट नंबर छूट गया है, चौहद्दी छूट गया है या किसी भी प्रकार की त्रुटि है, तो उसके रिगार्डिंग हमने ऑलरेडी पहले वीडियो बनाकर आपको दे दिया था कि आप कैसे परिमार्जन पोर्टल से उसको अपडेट करवा सकते हैं, सुधार करवा सकते हैं। लेकिन बहुत सारे हमारे व्यूअर्स ने कमेंट्स किया कि परिमार्जन पोर्टल पर जो है सुधार नहीं हो रहा है और हम यहाँ पर छः महीने से Online कर कर बैठे हुए हैं, लेकिन कोई भी अब तक कार्रवाई नहीं हुआ। तो लेटेस्ट अपडेट ये निकल कर आ रहा है कि परिमार्जन पोर्टल पर ही आपका सुधार हो रहा है और आप चाहें तो घर बैठे Online आवेदन इसके लिए दे सकते हैं। अब जो है सरकार का यहाँ पर निर्णय निकल कर आ रहा है। सरकार ने जो है पूरी जो है यहाँ पर व्यवस्था कड़ी कर दिया है और सीईओ को ये आदेश दिया है कि जो भी परिमार्जन पोर्टल पर आवेदन आते हैं उसका जल्द से जल्द जो है निष्पादन किया जाना चाहिए। तो अगर आपके भी JAMABANDI में या फिर JAMABANDI के रिगार्डिंग किसी भी दस्तावेज़ में आपका जो है त्रुटि है तो आप उसको सुधार के लिए परिमार्जन पोर्टल पर जाकर वहाँ पर एक जो है आवेदन कर सकते हैं। कैसे करना है उसके रिगार्डिंग हमने आपको पहले वीडियो बना दिया है। LPC के लिए आपने आवेदन दिया था तो उसको कैसे डाउनलोड करना है, हम चलिए पीसी स्क्रीन पर आपको दिखाते हैं। ज़मीन से संबंधित जितने भी मुझे नॉलेज था वो सारा वीडियोस हमने आपको अपडेट दे दिया है, वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड करा दिया है। तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन में या फिर हमें हमारे जो है प्ले लिस्ट में जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पर DAKHIL KHARIJ या फिर म्यूटेशन या फिर लैंड रिकॉर्ड, ठीक है, तो आपको वहाँ पर बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे जिससे आपका काफ़ी जो है हेल्प भी हो जाएगा। DAKHIL KHARIJ के रिगार्डिंग हमने पहले वीडियो बनाकर आपको बता दिया था कि अब आप ज़मीन अगर परचेज करते हैं तो अब आपको जो है DAKHIL KHARIJ अलग से Online कराने की ज़रूरत नहीं है। DAKHIL KHARIJ का प्रक्रिया जो है आपका ज़मीन लिखाने के साथ साथ ही शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम सीख लेते हैं कि LPC डाउनलोड कैसे करते हैं और साथ ही परिमार्जन पोर्टल में क्या-क्या दस्तावेज आपको लगाना है और कैसे क्या है, चलिए सीख लेते हैं।
फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने करना क्या है, गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सर्च बार में आप टाइप करेंगे लैंड रिकॉर्ड Bihar। आपकी आसानी के लिए लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। सबसे ऊपर में ही आपको Bihar Bhumi dot Bihar dot G O V dot in का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चले आएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप अपना ज़मीन का जो है रसीद निकाल सकते हैं, लगान पे करना है। इसके रिगार्डिंग भी हमने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं कैसे आप जो है अपने खुद से घर बैठे रसीद काट सकते हैं, कर्मचारी के पास जाने की ज़रूरत आपको नहीं है।
आपको बता दें ये परिमार्जन पोर्टल है, इसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। इससे पहले आपने अगर एलपीसी के लिए आवेदन दिया है तो एलपीसी आवेदन स्थिति पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे नीचे आपको मिल जाएगा और यहाँ से भी आप एलपीसी Online कर सकते हैं। इस पर हमने ऑलरेडी पहले वीडियो बना दिया है तो मैं इस वीडियो में बताने वाला नहीं हूँ। डाउनलोड करने के बारे में आपको बता दें, यहाँ पर आपका जो सा भी ज़िला होगा वो अपना ज़िला यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इस तरीके से आपका ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद जो सा भी आपका यहाँ पर प्रखंड होगा वो आप अपना प्रखंड सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक प्रखंड सेलेक्ट कर लेना है आपको। प्रखंड सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पर वर्ष जो है सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर कई तरह से जो है आप अपने एलपीसी के आवेदन की स्थिति को जांच कर सकते हैं। यहाँ पर एल है, यहाँ पर रिजेक्ट एल केस है, यहाँ पर डाटा वाइज है। यहाँ पर यदि आपको केस नंबर याद है तो आप वो डाल सकते हैं। यहाँ पर जितने भी फॉर्म पेंडिंग है उससे आप चेक कर सकते हैं और यहाँ पर जितने भी डिपॉजिट ऑफ हो चुके हैं उससे आप देख सकते हैं। जैसे हम यहाँ एल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे, जैसे ही हम यहाँ पर सर्च पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने देखिए ये अपडेट पेज हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं सुनील कुमार, रविंद्र कुमार, ये सारे नेम है। यहाँ पर यहाँ पर केस नंबर है, यहाँ पर एप्लीकेशन डेट है, डिस्ट्रिक्ट नेम है, सर्कल है, मौजा है और खाता नंबर है। स्टेटस की बात करें तो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जैसे सुनील कुमार का यहाँ पर रिजेक्ट हो चुका है और देख सकते हैं यहाँ पर मनोज कुमार शर्मा का जो है अप्रूव हो चुका है। यहाँ व्यू वाले बटन पे आप क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पर अपडेटिंग पेज लेगा और ये आपका देखिए आपका जो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग भूमि दखल कब्जा एलपीसी प्रमाण पत्र आपको जारी करने का तारीख ये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप देख सकते हैं ये आपका एलपीसी प्रमाण पत्र है जो कि आप यहाँ से Online आसानी के साथ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप एलपीसी डाउनलोड कर सकते हैं। और चलिए अब आपको हम परिमार्जन पोर्टल के बारे में बताते हैं। परिमार्जन पोर्टल क्या है और कैसे आप उस पे जो है अपना काम कर सकते हैं। इसमें होम बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर परिमार्जन वाले पे क्लिक करेंगे। देखिए ये सारा इंट्रोडक्शन जो है आप हिंदी में, इंग्लिश में दोनों में पढ़ सकते हैं। तो हिंदी की क्लिक करने के लिए आप हिंदी पर क्लिक कर देंगे और देख लेंगे यहाँ पर परिमार्जन पोर्टल डिजिटाइज जमाबंदी पंजी में अशुद्धियों के सुधार हेतु पोर्टल है। बिहार राज्य के सभी रैयतों आम जनता को सूचित किया जाता है कि राज्य के सभी 534 अंचलों के लगभग तीन दशमलव अंठावन करोड़ जमाबंदियों को डिजिटाइज कर दिया गया है। विभाग के पोर्टल यहाँ पर आप देख सकते हैं Bihar Bhumi dot Bihar dot G O V dot in पर सार्वजनिक कर दिया गया है। कोई भी रैयत दुनिया के किसी भी कोने से अपनी जमाबंदी का अवलोकन अब कर सकता है। विभाग में प्राप्त शिकायतों परिवाद पत्रों से यह ज्ञात हुआ है कि डिजिटाइजेशन के क्रम में कुछ जमाबंदियों के रैयत के नाम, खाता, खेसरा, रकबा तथा लगान से संबंधित विवरणों में अशुद्धियां रह गई हैं। ये अशुद्धियां रह नहीं गई हैं, आपको सच्चाई बता दूं तो ये अशुद्धियां कंप्यूटर ऑपरेटर और आपके कर्मचारी के लापरवाही से कहें या फिर आ, उनका जो है जेब नहीं भर रहा है उसके कारण ये जो है उन्होंने जानबूझकर बहुत सारे रैयत का यहाँ पर गलत कर दिया है, ताकि वो फिर उनके पास दौड़ कर जाएं और जो है फिर वो अपना जेब जो है भरें गरीब जनता से, ठीक है। ये जानबूझ के किया गया है। लेकिन अब यहाँ पर परिमार्जन पोर्टल आपको मिल रहा है, इस पर काम भी हो रहा है और बहुत ही सडनली यहाँ पर आपको जो है रिजल्ट भी देखने को मिल रहा है, ठीक है। तथा अनेक जमाबंदियों में खाता खसरा से संबंधित विवरण उपलब्ध नहीं, अंचल स्तर पर रैयतों की शिकायतों के आलोक में अंचल अधिकारियों द्वारा विभागीय पत्र इतना इतना जो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री थ्री नाइन दिनांक दिनांक इतना जो है के अवलोक में विहित प्रक्रिया अपनाकर जांचोपरांत सुधार किया जा रहा है। इस कार्य को गति प्रदान करने एवं रैयतों की सुविधा हेतु विभाग द्वारा परिमार्जन डिजिटाइज्ड जमाबंदी पंजी में अशुद्धियों के सुधार हेतु पोर्टल नामक एक पोर्टल विकसित किया गया है। इस पोर्टल के माध्यम से रैयत डिजिटाइज जमाबंदी पंजी में अशुद्धियों के सुधार हेतु ऑनलाइन शिकायत दर्ज कर सकते हैं। शिकायतों के तथ्यों की सरकारी अभिलेख में मिलान तथा संपूर्ण जांचोपरांत ही अंचल कार्यालय द्वारा जमाबंदियों में सुधार किया जा सकेगा। शिकायत करने से संबंधित दिशा निर्देश अनुदेश लिंक में दी गई अशुद्धियों के सुधार हेतु आवश्यक दस्तावेज निम्नलिखित हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं त्रुटि का प्रकार यहाँ पर डिजिटाइज जमाबंदी में रैयतों के नाम में सुधार या फिर डिजिटाइज जमाबंदी में प्रविष्ट खाता खसरा चौहद्दी एवं रकबा की प्रविष्टि में सुधार या लगान की राशि आपका जो है शो नहीं कर रहा है या ज़्यादा बता रहा है या फिर आपका जो है पिछला बकाया नहीं दिखा रहा तो उसमें सुधार या फिर कंप्यूटराइजेशन हेतु छूटे हुए जमाबंदी का डिजिटाइजेशन। तो इसके लिए जो वांछित कागजात होंगे विहित पत्र में आवेदन पत्र, दाखिल खारिज याचिका में पारित आदेश की प्रति, शुद्धि पत्र की सौ अभिप्रमाणित छाया प्रति, भू लगान रसीद की सौ अभिप्रमाणित छाया प्रति या फिर आप देख सकते हैं रिविजनल कैडेस्ट्रल सर्वे खतियान की सौ अभिप्रति छाया प्रति या विहित प्रपत्र में सौ घोषणा, ठीक है। तो इनमें से कोई एक आप देख सकते हैं जो कि विभागीय यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर आप जो है ये एल आर सी का जो है इसमें निकाल सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो। और यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन दाखिल खारिज वादों में निष्पादन के उपरांत दायर जमाबंदी में सुधार हेतु क्रेता विक्रेता जमाबंदी रैयत खतियानी रैयत आदि के नाम में परिलक्षित त्रुटि लोप से संबंधित त्रुटियों का सुधार या लगान राशि एवं चौहद्दी से संबंधित त्रुटियों का सुधार। और यहाँ पर देख सकते हैं आप ऑनलाइन दाखिल खारिज वादों के निष्पादन के उपरांत खाता खसरा रकबा से संबंधित त्रुटियों का सुधार। तो देख सकते हैं विहित पत्र प्रपत्र में आवेदन पत्र यहाँ पर ऑनलाइन दाखिल खारिज हेतु समर्पित दस्तावेज, दाखिल खारिज में पारित आदेश की छायाप्रति और शुद्धि पत्र की छायाप्रति। और यहाँ पर देख सकते हैं आप विहित पत्र में आवेदन पत्र, ऑनलाइन दाखिल खारिज हेतु समर्पित दस्तावेज, दाखिल खारिज में पारित आदेश की छायाप्रति, शुद्धि पत्र की छायाप्रति। तो यहाँ पर बताया गया है जो कागजात वंचित हैं उसके बारे में बताया गया है। और ऐसी स्थिति में आवेदन हेतु ऑप्शन नहीं रहेगा एवं आवेदक को भूमि समाहर्ता के समक्ष अपील दायर करने का संदेश आएगा। भूमि सुधार उप समाहर्ता के आदेश के उपरांत अंचल अधिकारी द्वारा पूर्व में पारित आदेश को निरस्त करते हुए आवेदन सुधार के बाद नए सिरे से दाखिल खारिज की प्रक्रिया का निष्पादन किया जाएगा। तो बस सिंपल है, आपको मैंने बता दिया। आप बड़े ही आसानी के साथ जो है यहाँ पर अपनी शिकायत पोस्ट करने पर जाएंगे। और पहले भी आपको मैंने बताया था, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने कमेंट किया तब तक सुनवाई नहीं हुआ है। तो आप यहाँ पर अपनी शिकायत ट्रैक पर पर जो है क्लिक करके ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना नाम दर्ज करना है, ईमेल आईडी देना है और मोबाइल संख्या, और एक मोबाइल में आपका ओटीपी प्राप्त होगा, वेरीफाई करके वहाँ पर जो आपसे पूछा जाएगा उसको जो है फिल कर देना है जिसमें भी आप सुधार चाहते हो, ठीक है। ज़्यादा नहीं बताऊंगा, वीडियो ऑलरेडी अपलोड है। और यहाँ पर आपने जो है शिकायत कर दिया है तो यहाँ पर आप ग्रीवेंस जो आपके पास आईडी मिला है उस आईडी को यहाँ पर क्लिक करके आप अपनी स्टेटस को भी जांच सकते हैं, चेक कर सकते हैं। ये हुआ Online तरीका। दूसरा तरीका ये है कि आप अपने कर्मचारी के पास जाएंगे, कर्मचारी से आप कहेंगे कि हमारा जो है आ, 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 या फिर अपना रसीद में या फिर JAMABANDI में सुधार करवाना है, तो वहाँ से एक लेटर मिलेगा आपको जो कि आपको भर करके उसमें फिल करना होगा एप्लीकेशन दस्तावेज, और उसमें सारा कुछ लिख करके अपने इस कर्मचारी से यहाँ पर रिपोर्ट करवा करके फिर आपको अंचल जाना होगा। वहाँ पर एक कंप्यूटर ऑपरेटर होते हैं जो आपके आ, किसी भी त्रुटि को सुधार करते हैं Online, ठीक है। लेकिन फिर भी वहाँ पर जेब गर्म करने के लिए आपसे मांगा ही जाता है और इस पर तो लगातार हम आवाज़ उठाते रहे हैं और उठाते भी रहेंगे कि ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर आप नहीं देते हैं तो वही है कि आपका कागज़ जो है फेंक दिया जाता है और साइड में रख दिया जाता है और बड़ी ही आ, आपको फिर परेशान किया जाता है। तो ऐसी स्थिति में आप अपने हिसाब से यहाँ पर देख लीजिए, मैनेज कर लीजिए। आपके पास अगर टाइम है तो आप यहाँ पर पोस्ट योर ग्रीवेंस पर जो है अपना शिकायत दर्ज कर सकते हैं या फिर अपने कर्मचारी से सब मिल सकते हैं, उनसे भी वार्तालाप कर सकते हैं। आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करिए, किसी भी तरह का सुझाव, मन में विचार नीचे कमेंट में ज़रूर कर डालिए और हाँ, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए। Take care and bye bye.